यदि हम ऐसा सोचते हैं कि डायोड केवल फॉरवर्ड बायस में ही हमारे लिए उपयोगी है और रिवर्स बायस में नहीं, तो ऐसा नहीं है। कुछ ऐसे डायोड हैं जो केवल रिवर्स बायस में ही हमारे लिए उपयोगी होते हैं और ऐसा ही एक डायोड है जेनर डायोड। हम जानते हैं कि रिवर्स बायस में एक ऐसा वोल्टेज होता है जिसपे धारा का मान एकाएक बहुत अधिक प्राप्त हमें होता है और इसके बारे में सबसे पहले बताया था वैज्ञानिक जेनर ने और इसी के नाम पर हमने इस वोल्टेज का नाम रखा है जेनर ब्रेकडाउन वोल्टेज, यानी कि जेनर भंजन वोल्टेज। तो जेनर डायोड भी एक ऐसा डायोड है जो जेनर भंजन वोल्टेज पर ही कार्य करता है। और जब इसकी कार्यविधि को हम समझें तो ये जेनर भंजन वोल्टेज पे किस प्रकार हमारे लिए उपयोगी है, तो हम जानते हैं कि डायोड को डोपिंग करके बनाया जाता है और जब डायोड में डोपिंग की मात्रा को बढ़ा दी जाए तो डोपिंग की मात्रा बढ़ाने से अवक्षय परत की मोटाई कम हो जाती है और अवक्षय परत की मोटाई कम हो जाने पर इसका भंजन वोल्टेज बहुत जल्दी आ जाता है। तो इसका इस्तेमाल हम करते हैं वोल्टेज नियंत्रक के रूप में। किस प्रकार करते हैं? यदि हम इसके कैरेक्टरिस्टिक ग्राफ को देखें तो डायोड में फॉरवर्ड बायस में अत्यधिक धारा एक्सपोनेंशियली प्रवाहित होती है और रिवर्स बायस में हम देखें तो पहले तो धारा प्रवाहित नहीं होती है, हम कहते हैं अल्प धारा हमको प्राप्त होती है और उसके बाद जेनर भंजन वोल्टेज आने पर एकाएक अत्यधिक धारा प्राप्त होने लगती है, धारा के मान में एकाएक वृद्धि होने लगती है। और हम ये कह सकते हैं कि जो धारा का मान है वो बहुत ही सूक्ष्म परिवर्तन वोल्टेज में होने पर अत्यधिक प्राप्त हो जाता है। या दूसरे शब्दों में हम कहें तो बहुत अधिक धारा हमको वोल्टेज के सूक्ष्म परिवर्तन में प्राप्त होती है, या यूँ कहें कि वोल्टेज तो नियत रहता है पर धारा के मान में वृद्धि हो जाती है। और इसी गुण को इस्तेमाल करके हम जेनर डायोड का उपयोग वोल्टेज नियंत्रक के रूप में करते हैं। जब जेनर डायोड का उपयोग वोल्टेज नियंत्रक के रूप में किया जाता है तो इस जेनर डायोड को जोड़ा जाता है श्रेणी क्रम में एक प्रतिरोध के साथ, और जिस उपकरण में वोल्टेज को नियंत्रित करना है उसको जेनर डायोड में जोड़ा जाता है समांतर क्रम में। तो इसका परिपथ सर्किट कुछ इस प्रकार नजर आता है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि जेनर डायोड के साथ एक श्रेणी क्रम में प्रतिरोध जुड़ा है और ये बल्ब जुड़ा है जिसके अक्रॉस हमको वोल्टेज को नियंत्रित करना है। अब ये किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जेनर डायोड का जो भंजन वोल्टेज होता है उसी, उतना ही वोल्टेज वो नियंत्रित करता है, यानी कि उसके जो सिरों के मध्य वोल्टेज होता है वो उसके जेनर भंजन वोल्टेज के बराबर ही होता है।
और जैसे कि मैंने आपको बताया, इसका भंजन वोल्टेज बहुत ही कम, मतलब बहुत ही जल्दी आ जाता है। तो यदि मान लीजिए कि हमको एक ऐसा बल्ब चाहिए जिसके अक्रॉस वोल्टेज पाँच वोल्ट का है, तो हम जो जेनर डायोड यूज़ करेंगे उसके समांतर क्रम में उस जेनर डायोड का भंजन वोल्टेज भी पाँच वोल्ट का होना चाहिए और ये पाँच वोल्ट नियत ही रहेगा इस बल्ब के अक्रॉस भी। किस प्रकार? यदि यहाँ पर जो निवेशी आउटपुट दिया जा रहा है वो फ्लक्चुएट हो रहा है और ये जेनर डायोड हमेशा रिवर्स बायस में काम करता है, जेनर डायोड फॉरवर्ड बायस में नहीं काम करेगा क्योंकि रिवर्स बायस में ही भंजन वोल्टेज प्राप्त होता है। तो यहाँ पर हमने जेनर डायोड को रिवर्स बायस में जोड़ा हुआ है और यदि यहाँ पर जो निवेशी वोल्टेज दिया जा रहा है उसमें फ्लक्चुएशन है, माना कि वोल्टेज अधिक है, उस कंडीशन में जो श्रेणी क्रम में जेनर डायोड से प्रतिरोध जुड़ा हुआ है, जितना भी वोल्टेज का ड्रॉप होगा वो कहाँ पर होगा, इस प्रतिरोध के अक्रॉस होगा। मतलब यदि धारा के मान में वृद्धि हो रही है, वोल्टेज बढ़ रहा है तो धारा के मान में वृद्धि होगी, तो उसका फ्लक्चुएशन वोल्टेज का हमको कहाँ देखने को मिलेगा, इस प्रतिरोध के सिरों के अक्रॉस। लेकिन ये जो जेनर डायोड यहाँ पर श्रेणी क्रम में जुड़ा हुआ है, उस जेनर डायोड का वोल्टेज नियत ही रहेगा, वो भी कितना, भंजन वोल्टेज में, क्योंकि हम जानते हैं फॉरवर्ड बायस में तो धारा आसानी से प्रवाहित हो जाती है किसी भी डायोड में, पर रिवर्स बायस में वोल्टेज के धारा के प्रवाह को डायोड रोकता है, वहाँ पर रुकावटें आती हैं। तो जेनर डायोड भी अगर फॉरवर्ड बायस में होगा तो उसमें से धारा आसानी से प्रवाहित हो जाएगी, लेकिन वो कब ब्लॉक करेगा, जब वो रिवर्स बायस में होगा। और यहाँ पर भंजन वोल्टेज आ गया, यानी कि इस डायोड का यदि भंजन वोल्टेज यहाँ पर हमने देख लिया है, भंजन वोल्टेज पर हमने जोड़ा है जो कि पाँच वोल्ट का है मान लीजिए, तो यहाँ पर इसके बाद कितनी भी अधिक धारा प्रवाहित हो जाए लेकिन वो वोल्टेज नियत ही रहेगा और वो मान लीजिए पाँच वोल्ट का है तो पाँच वोल्ट ही रहेगा। तो इस प्रकार इस बल्ब के अक्रॉस भी वोल्टेज नियत ही रहेगा। अगर मान लीजिए यहाँ पर जो निवेशी इनपुट दिया जा रहा है वोल्टेज का मान गिर गया, कम हो गया भंजन वोल्टेज से, उस कंडीशन में क्या होगा? उस कंडीशन में भी जो यहाँ पर प्रतिरोध है उसी के अक्रॉस ही वोल्टेज में परिवर्तन होगा और जो जेनर डायोड के सिरों के बीच में जो वोल्टेज है वो जेनर भंजन वोल्टेज के बराबर ही होगा। तो जो जेनर डायोड होता है वो लो वोल्टेज कंडीशन में भी किसी भी उपकरण को ट्रांजिएंट आउटपुट वोल्टेज से सुरक्षित करता है। अगर मान लीजिए यहाँ पर दोनों ही डायरेक्शन में वोल्टेज सिग्नल दिया जा रहा है, मतलब पॉजिटिव वोल्टेज भी दिया जा रहा है, नेगेटिव वोल्टेज भी दिया जा रहा है। तो जैसे कि मैंने बताया पॉजिटिव वोल्टेज में तो ये धारा को प्रवाहित कर देगा फॉरवर्ड बायस में, तो उस कंडीशन में हम लोग सर्किट में दो जेनर डायोड जोड़ते हैं जो कि श्रेणी क्रम में होते हैं और दोनों ही अपोजिट डायरेक्शन में होते हैं। इस प्रकार हम देखें तो यहाँ पे दो जेनर डायोड श्रेणी क्रम में अपोजिट डायरेक्शन में जोड़ा जाता है। इस कंडीशन में यहाँ पर चाहे पॉजिटिव वोल्टेज लगाया जाए चाहे नेगेटिव वोल्टेज लगाया जाए, यहाँ पर एक डायोड ऐसा होगा जो कि रिवर्स बायस कंडीशन में होगा और वही धारा के प्रवाह को रोकेगा या फिर हम कह सकते हैं वोल्टेज को नियंत्रित करेगा और वही नियंत्रित वोल्टेज यहाँ पर आउटपुट में प्राप्त होगा। इस प्रकार श्रेणी क्रम में अपोजिट डायरेक्शन में जोड़े गए दो जेनर डायोड का सिंबल इस प्रकार बनाया जाता है। हम एक ही एस जैसे बना देते हैं और दो ट्रायंगल को एक साथ बना देते हैं। तो इस प्रकार जो जेनर डायोड है वो रिवर्स बायस में एक वोल्टेज नियंत्रक के रूप में कार्य करता है। और ऐसे ही रिवर्स बायस में काम करने वाला एक और डायोड है जिसको हम फोटो डायोड के नाम से जानते हैं। एक्चुअली ये photo diode opto electronic junction diode का एक प्रकार है या एक उदाहरण है। ऑप्टो ELECTRONICS जंक्शन डायोड ऐसे डायोड होते हैं जिनमें ऑप्टो यानी कि लाइट सिग्नल को या तो इलेक्ट्रिक सिग्नल में चेंज किया जाता है या इलेक्ट्रिक सिग्नल को हम लाइट सिग्नल में चेंज करते हैं। ये जो फोटो डायोड है वो भी रिवर्स बायस में काम करने वाला डायोड है, लेकिन यहाँ पर जो रिवर्स बायस दिया जाता है वो इसके भंजन वोल्टेज से कम होता है। जैसे कि हमने पहले जेनर डायोड में पढ़ा था कि वो भंजन वोल्टेज पे कार्य करता है, लेकिन जो फोटो डायोड है उसमें जो रिवर्स बायसिंग होती है वो उसके भंजन वोल्टेज से कम होती है। मान लीजिए किसी इंस्ट्रूमेंट में, किसी सर्किट में ये फोटो डायोड जोड़ा गया है। अब ये रिवर्स बायस में है, इसका मतलब यहाँ पर धारा का चालन नहीं होगा और धारा का चालन रुक जाएगा। हम जानते हैं कि रिवर्स बायस में अवक्षय परत की मोटाई बढ़ जाती है, जिसके कारण धारा का चालन नहीं होता है। अब यहाँ पर धारा को प्रवाहित होने के लिए जो अर्धचालक हैं उनमें ऊर्जा दी जानी चाहिए ताकि जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बैंड गैप को पार कर सकें। अगर बैंड गैप ईजी है तो यहाँ पर ऊर्जा उस बैंड गैप से अधिक होनी चाहिए। उतनी ऊर्जा हम किसी भी रूप में दे सकते हैं, चाहे हम विद्युत के रूप में दे सकते हैं, चाहे प्रकाश के रूप में दे सकते हैं, चाहे ऊष्मा के रूप में दे सकते हैं। पर यह फोटो डायोड में जो ऊर्जा है वो ऊष्मा के रूप में और विद्युत के रूप में नहीं दी जाती, बल्कि वो दी जाती है प्रकाश के रूप में। नाम से ही समझ में आ रहा है ये ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, तो यहाँ ऊर्जा किसके रूप में दी जाएगी? प्रकाश के रूप में दी जाएगी। और जब इतनी आवृत्ति का प्रकाश दिया जाए जो उसके बैंड गैप से, एनर्जी बैंड गैप जो होती है उससे अधिक हो, तभी यहाँ पर धारा का प्रवाह शुरू होता है, यानी कि डायोड यहाँ पर चालन का काम करता है। और ये ऊर्जा होती है एच न्यू, जहाँ न्यू इस आपतित प्रकाश की आवृत्ति होती है और एच प्लैंक कांस्टेंट। और ये जो फोटो डायोड है उसको भी कुछ इस प्रकार बनाया जाता है कि इसमें भी जो आपतित प्रकाश है वो संधि पर ही आपतित होता है और संधि पर जब प्रकाश आपतित होता है तो वहाँ पर इलेक्ट्रॉन होल युग्म उत्पन्न हो जाते हैं। चूँकि बैरियर मोटा होता है तो ये इलेक्ट्रॉन और होल आपस में रिकम्बाइन नहीं हो पाते हैं और एन क्षेत्र में इलेक्ट्रॉन बढ़ जाते हैं, पी क्षेत्र में होल बढ़ जाते हैं, जिसके कारण यहाँ पर अधिकता हो जाती है आवेश वाहकों की और यहाँ पर पश्च धारा प्रवाहित होने लगती है, या फिर ये कह सकते हैं जो धारा प्रवाहित होती है वो पश्च धारा के अनुदिश होती है। और इस प्रकार जब फोटो डायोड को किसी सर्किट में जोड़ा जाता है तो उस सर्किट में आ, एक निश्चित या उचित आवृत्ति के प्रकाश संधि पर पड़ने से उस सर्किट में पश्च धारा प्रवाहित होने लगती है। और इस प्रकार के ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस यानी कि फोटो डायोड का उपयोग विभिन्न जगहों पर किया जाता है, जैसे कि परिवर्ती प्रकाश सिग्नल को विद्युत सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए। ये जो फोटो डायोड होते हैं वो एक्चुअली प्रकाश के संसूचक होते हैं। ये ऐसे अर्धचालक से बनाए जाते हैं जो कि प्रकाश संवेदी होते हैं, इसलिए ये लाइट को डिटेक्ट करते हैं और इसलिए इनका उपयोग स्वचालित या फिर बोल सकते हैं जो लाइट की इंटेंसिटी से काम करते हैं ऐसे स्विच में किया जाता है। इसका उदाहरण यदि हम देखें तो स्ट्रीट लाइट की बात हम करें तो वो टाइम से जल जाते हैं प्रकाश की इंटेंसिटी के आधार पर। यदि हम पहले देखें तो क्या होता था, मान लीजिए लाइट जलाने का टाइम फिक्स है छः बजे का, तो गर्मी के दिनों में तो छः बजे भी उजाला रहता है और ठंडी के दिनों में तो पाँच बजे से अंधेरा हो जाता है। तो यदि छः बजे अगर हम टाइम फिक्स कर दें तो सही समय पर हमको रोशनी स्ट्रीट लाइट की नहीं मिल पाती थी, इसके कारण असुविधा होती थी। लेकिन जब प्रकाश ये मतलब फोटो डायोड का इस्तेमाल किया जाता है तो वो प्रकाश संवेदी होते हैं, यानी कि जब प्रकाश ऑलरेडी एटमॉस्फेयर में मौजूद होता है, वातावरण में होता है, उस समय ये स्विच ऑफ रहते हैं। एक्चुअली जो फोटो डायोड के साथ यहाँ पर एक स्पेशल प्रकार का स्विच भी जोड़ा जाता है जिसको रिले स्विच कहते हैं हम लोग, जो कि प्रकाश की इंटेंसिटी से आ, काम करने लगते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ फोटो डायोड के बारे में बताना चाहूँगी कि फ़ोटो जो डायोड होते हैं वो प्रकाश की इंटेंसिटी से काम करते हैं और जब वातावरण में ऑलरेडी प्रकाश होता है तो उस समय ये स्विच ऑफ रहते हैं।
लेकिन जैसे ही अंधेरा हो जाता है तो चूँकि ये प्रकाश संवेदी है तो ये उस संवेदना से अपने आप ही ऑन हो जाते हैं। तो वहाँ पर लाइट जाकर जलाने की आवश्यकता नहीं होती, बल्कि वो ऑटोमेटिकली प्रकाश की संवेदना से ऑन या ऑफ हो जाते हैं। ये जो फोटो डायोड होते हैं उसमें जो धारा उत्पन्न होती है वो डिपेंड करती है प्रकाश की तीव्रता पर। जितनी ज़्यादा प्रकाश तीव्र होगी उतना ही धारा का परिमाण भी देखने को प्राप्त होता है। तो इस प्रकार फोटो डायोड रिवर्स बायस में काम करने वाला एक ऐसा डायोड है जो कि प्रकाश ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। अब अगला जो ऑप्टो ELECTRONICS जंक्शन डायोड है वो है सोलर सेल, जिसका नाम हम सभी सुनते आए हैं। ये जो सोलर सेल होता है वो एक ऐसा जंक्शन डायोड है जो कि न फॉरवर्ड रिवर्स में काम करता है ना ही रिवर्स बायस में काम करता है। इसमें बायसिंग नहीं होती है। अभी तक हमने जितना भी पढ़ा उसमें हम देख रहे थे कि जो डायोड है वो रिवर्स बायस में काम कर रहा था, लेकिन जब सोलर सेल को सर्किट में जोड़ते हैं तो उसमें कोई भी बायसिंग नहीं होती, क्योंकि सोलर सेल एक ऐसा उपकरण है, एक ऐसा डिवाइस है जो कि सौर ऊर्जा को स्वयं ही विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है, इसलिए हम इसमें पहले से कोई भी विद्युत स्रोत नहीं जोड़ते हैं। अब ये जो सोलर सेल होता है इसको हम पी प्रकार और एन प्रकार के अर्धचालक से ही बनाते हैं, क्योंकि ये संधि डायोड है। लेकिन यहाँ पर एन प्रकार के डायोड को पी प्रकार के ऊपर रखा जाता है और एन प्रकार के डायोड की परत बहुत ही पतली होती है पी प्रकार के कंपैरिजन में, और इन दोनों अर्धचालकों के ऊपर एक फिंगर डायोड भी रखा जाता है। इस फिंगर डायोड से गुजरकर ही प्रकाश की जो किरणें हैं या जो सौर ऊर्जा है वो संधि तक पहुंचती है। क्योंकि एन प्रकार का पतला होता है तभी तो प्रकाश की किरणें उस एन प्रकार को पार करके संधि तक पहुँच जाती हैं। जैसे ही वो संधि तक पहुँचती हैं तो संधि में ऊर्जा उत्पन्न होने के कारण, ऊर्जा मिलने के कारण वहाँ पे इलेक्ट्रॉन और होल्स उत्पन्न होते हैं। इलेक्ट्रॉन्स एन रीजन की तरफ चलने लगते हैं और होल्स पी रीजन की ओर बढ़ने लगते हैं, जिसके कारण एन जो रीजन है वो और अधिक ऋणात्मक हो जाता है और पी रीजन और अधिक धनात्मक हो जाता है। मतलब पी और एन रीजन के बीच में विभव का अंतर हो जाता है और इस विभव के अंतर के कारण यहाँ पर उत्पन्न होती है धारा, क्योंकि हम जानते हैं कि धारा तभी प्रवाहित होती है जब विभव का अंतर हो। तो ये पी और जो एन प्रकार के अर्धचालक रहते हैं वो पॉजिटिव टर्मिनल और नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी की तरह काम करने लगते हैं और इस सर्किट में प्रवाहित होने लगती है विद्युत धारा, जिसके कारण हम कई उपकरणों को चलाते हैं, क्योंकि विद्युत ऊर्जा प्राप्त हो रही है तो कई उपकरण चलने लगते हैं। तो इस प्रकार जो सोलर सेल होता है वो इस प्रकार का जंक्शन डायोड है जो कि सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। अब इसको हमने तो बहुत जगह पर देखा है, आपने अपने स्कूलों में देखा होगा जो क्या बोलते हैं, सुजला योजना बनाई गई है, जहाँ पर हम देखते हैं गांव में, खेतों में सोलर बड़े-बड़े पैनल्स रहते हैं, ऑफिसों में, घर में, मकानों में, बिल्डिंगों में हमने बहुत जगह इन सोलर पैनल्स को देखा है। इन पैनल्स में सोलर सेल ही लगे हुए होते हैं। तो यदि हम सोचें कि ये जो सोलर सेल है वो दिन में सूरज की रोशनी को कन्वर्ट कर रहा है विद्युत ऊर्जा में, तो क्या केवल इन सोलर सेल का इस्तेमाल हम लोग दिन में ही करते हैं? ऐसा तो नहीं है, हम इन सोलर सेल्स का इस्तेमाल रात में भी करते हैं। तो उस समय ये विद्युत ऊर्जा कहाँ से आती है? जब सौर ऊर्जा ना हो तो विद्युत ऊर्जा कहाँ से आती है? तो उस कंडीशन में इन सोलर सेल्स के साथ, इन पैनल्स के साथ एक बैटरी को जोड़ा जाता है और जब दिन में सूरज होता है और सूर्य ऊर्जा सौर ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होते रहती है, तब ये जो बैटरी है वो चार्ज हो जाती है। और ये बैटरी जब फुल्ली चार्ज हो जाती है उसके बाद सूरज रहे या ना रहे, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है कि अचानक बारिश हो गई, बादल छा गए, मौसम काला हो गया, तो उस समय तो हम अंधेरे में रह जाएंगे। तो उस कंडीशन में भी ये जो चार्ज्ड बैटरी है ये घर के, ऑफिसों के, बंगलों के सारे उपकरणों से जुड़ी हुई होती है और यही विद्युत ऊर्जा प्रोवाइड करती है बाकी उपकरणों को, जिसके कारण हम आसानी से अंधेरे में भी, यानी कि सूरज की अनुपस्थिति में भी हम विद्युत ऊर्जा का आनंद ले सकते हैं। आपने बच्चों के खिलौनों का चार्जर देखा है? जब उस चार्जर को हम लोग ऑन करते हैं तो उसमें एक लाल रंग की बल्ब टाइप के जलती है। पहले मोबाइल के चार्जर में भी ऐसा होता था, वो लाल रंग का बल्ब हमको नज़र आता था, लेकिन वो लाल रोशनी देने वाला बल्ब नहीं होता है। एक्चुअली वो होता है लाइट एमिटिंग डायोड, यानी कि प्रकाश उत्सर्जक डायोड। ये भी ऑप्टो इलेक्ट्रॉनिक्स संधि डायोड का एक प्रकार है, एक वैरायटी है। और ये ऐसा उपकरण है जो कि विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। और ये एक ऐसा वैरायटी का डायोड है जो कि फॉरवर्ड बायस में काम करता है। अभी तक हमने देखा कि रिवर्स बायस में काम करने वाले उपकरण, ये डायोड के बारे में पढ़ा, लेकिन ये जो डायोड है वो फॉरवर्ड बायस में काम करता है, जो कि विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। आपने इस प्रकार के डायोड अलग-अलग रंगों में भी देखे होंगे, जैसे कि लाल, हरा, पीला, नीला। बच्चों के खिलौनों में देखते हैं बड़े ही सुंदर और आकर्षक नजर आते हैं। वैसे ही अब दिवाली के समय, किसी त्यौहार के समय अपने घर को डेकोरेट करने के लिए भी कुछ ऐसे लाइट्स वाले उपकरण लाते हैं, तो ये सारे लाइट्स वाले उपकरण में भी बल्ब नहीं लगा होता है, इसमें लगा होता है लाइट एमिटिंग डायोड।
बल्ब जो है कई बार फ्यूज़ हो जाते हैं, बहुत आसानी से वो फ्यूज़ हो जाते हैं, लेकिन जो डायोड होते हैं ये फ्यूज़ नहीं होते हैं, क्योंकि इसमें कोई फिलामेंट थोड़ी ना होता है जो टूट जाए। यहाँ पर पी और एन प्रकार का अर्धचालक होता है। जैसे बल्ब है, हम लोग कैसे भी उसको सर्किट में फिट कर देते हैं, वो जलता है, लेकिन यदि हम लाइट एमिटिंग डायोड को किसी सर्किट में फिट करें तो वो जलेगा नहीं, क्योंकि ये कब काम करेगा बोला मैंने, जब ये फॉरवर्ड बायस में हो। फॉरवर्ड बायस मतलब इस डायोड के पी टर्मिनल को बैटरी के प्लस सिरे से जोड़ना है और एन टर्मिनल को बैटरी के माइनस सिरे से जोड़ना है। इस डायोड में कांच की आवरण रहती है और इसमें दो छोर रहते हैं। जो बड़ा वाला छोर रहता है वो पी प्रकार का अर्धचालक होता है और जो छोटा वाला छोर रहता है वो एन प्रकार का अर्धचालक होता है। तो जब इसकी बायसिंग फॉरवर्ड होगी तभी ये लाइट एमिटिंग डायोड लाइट को उत्सर्जित करेगा। ये जो लाइट एमिटिंग डायोड्स होते हैं वो एक वर्णी प्रकाश देते हैं, मतलब एक ही रंग का प्रकाश होता है, या तो लाल होगा या पीला या हरा या नीला। जैसे कि बल्ब जो है वो तो सात रंग के प्रकाश देते हैं। तो इसका एक एडवांटेज ये है कि ये एक वर्णी प्रकाश देते हैं, ये आ, सस्ते होते हैं और ये कम शक्ति में काम करते हैं। इनका उपयोग चोर घंटी में, सुदूर नियंत्रण, प्रकाश नियंत्रण में किया जाता है, घड़ियों में किया जाता है। तो इसके बहुत सारे उपयोग हैं। पर हम जानते हैं कि जो दृश्य प्रकाश होता है उसकी ऊर्जा तीन इलेक्ट्रॉन वोल्ट से 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट तक की होती है। तो जो एलईडी बनाने के लिए अर्धचालक इस्तेमाल किया जा रहा है, कम से कम उसका जो बैंड गैप है वो 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होना चाहिए। अब होता क्या है कि जब इस डायोड की डायोड में विद्युत ऊर्जा प्रवाहित की जाती है तब इसके संधि पर इलेक्ट्रॉन्स और होल्स जब फॉरवर्ड बायस में होता है तो क्या होता है, जो बहुसंख्यक आवेश वाहक है वो संधि की ओर चलने लगते हैं, और जब ये संधि की ओर चलने लगते हैं तो बहुसंख्यक आवेश वाहक किससे कंबाइन होते हैं, अल्पसंख्यक आवेश वाहकों से कंबाइन होने लगते हैं। और जब ये कंबाइन होते हैं तब ऊर्जा उत्पन्न होती है, उत्सर्जित होती है प्रकाश के रूप में, जिसे हम देख पाते हैं। तो इस प्रकार जो एलईडी है, लाइट एमिटिंग डायोड है, वो विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। ये जो एलईडीज़ हैं वो भी बहुत ज़्यादा डोप्ड होते हैं, इनमें डोपिंग की मात्रा बहुत अधिक होती है, जिससे कि इसमें बहुसंख्यक आवेशों की मात्रा अधिक हो। अब जो अर्धचालक होते हैं उनका आ, उनके बैंड गैप से ज़्यादा ऊर्जा दी जाएँगी तभी तो इलेक्ट्रॉन्स और होल संधि को क्रॉस करेंगे। जो सिलिकॉन है उसकी जो ऊर्जा अंतराल होता है वो 1.1 इलेक्ट्रॉन को होता है और जर्मेनियम का 0.7 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का होता है। और जो एलईडीज़ बनाने के लिए अर्धचालक चाहिए उनकी ऊर्जा अंतराल कम से कम 1.8 इलेक्ट्रॉन वोल्ट की होनी चाहिए, तभी तो वो दृश्य प्रकाश दे सकेंगे।
इसीलिए हम एलईडी बनाने के लिए तात्विक अर्धचालकों का इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि यौगिक अर्धचालकों का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि gallium arsenide, gallium arsenide phosphide या गैलियम फॉस्फाइड, जिससे कि वो उचित आवृत्ति का दृश्य प्रकाश दे सकें।